धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. पिछले दो दिनों की खबरों पर नजर डालें तो साफ तौर पर दिखाई देता है कि अमित शाह, जो भारतीय जनता पार्टी के चाणक्य कहलाते हैं, वो खुद और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता जयंत चौधरी यानी कि आरएलडी के मुखिया पर डोरे डाल रहे हैं, उनको फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको अपने पाले में लाने की कोशिश कर रहे हैं। जिसके बाद पहला सवाल यह पैदा हो जाता है कि आखिर जयंत चौधरी को अपने पाले में लाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के लोग इतने लालायित क्यों हैं, मजबूर क्यों हैं, विवश क्यों हैं। खबर के पहले हिस्से में विस्तार से आपको बताऊंगा। खबर के दूसरे हिस्से में आपको बताऊंगा कि कैसे भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता जयंत चौधरी पर डोरे डाल रहे हैं। और खबर के तीसरे हिस्से में आपको बताऊंगा कि जयंत चौधरी ने डोरे डालने वाले ऐसे नेताओं को क्या करारा जवाब दिया और पूरे घटनाक्रम को जो तीन हिस्से में आपके सामने रखूंगा उसमें यह भी बताने की कोशिश करूंगा कि हालात आखिर क्यों पैदा हो रहे हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी ने जो प्लान का मुद्दा कैराना से उठाया था वो नहीं चल पाया? क्या मुजफ्फरनगर में जाके जो दंगों की बात कर रहे हैं वो नहीं चल पा रहा है? और उन्हें लग रहा है कि जहां जाट वहां ठाट, इसलिए उन्होंने जाट नेता जयंत चौधरी पर डोरे डालने शुरू कर दिए हैं। इधर उधर की कहानी छोड़ते हैं, चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। खबर के पहले हिस्से में मैं कुछ ऐसी चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं जिन्हें देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि जयंत चौधरी को लेकर पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक जबरदस्त क्रेज है। आप जानते हैं जयंत चौधरी चौधरी अजीत सिंह के बेटे हैं और इसके अलावा चौधरी चरण सिंह के पोते हैं। और ये जो धरती है जो गंगा और यमुना के बीच में बसी हुई है, जिसे आप पश्चिम उत्तर प्रदेश कहते हैं, ये चौधरी चरण सिंह की कर्मभूमि रही है। और चौधरी चरण सिंह देश के बड़े किसान नेताओं में शुमार किए जाते हैं, उन्हीं के घराने से आते हैं जयंत चौधरी। आपको याद होगा जब अजीत सिंह लोकसभा का चुनाव 2014 में हार गए और उन्होंने कहा जिस बंगले में वो रहते हैं उस बंगले को वो चौधरी चरण सिंह के लिए स्मारक बनाना चाहते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने या यूं कहें मोदी सरकार ने सीधे तौर पर गुंडई दिखाते हुए अजीत सिंह को वहां से निकाल दिया और उस बंगले को चौधरी चरण सिंह का स्मारक नहीं बनने दिया। लेकिन अब क्या हो रहा है वो आपको खबर के अगले हिस्से में बताऊंगा, पर उससे पहले जो मैं आपको बता रहा था कि चौधरी जयंत को लेकर या जयंत चौधरी को लेकर पश्चिम उत्तर प्रदेश में क्रेज दिखाई दे रहा है और वो क्रेज जो है वो यहाँ के युवाओं में नहीं है, नौजवानों में ही नहीं है, बुजुर्गों में नहीं है, महिलाओं में नहीं है, बच्चों में ही नहीं है, पुलिस वालों में है। जैसे खबर मैं आपके सामने रख रहा हूं, रामपुर से खबर छपी है, जेल के बाहर गणतंत्र दिवस का प्रोग्राम आयोजित किया जा रहा था, वहां पे डांस किया जा रहा था, वंदे मातरम और तमाम गाने गाए जा रहे, तो उसी दौरान पुलिस वालों ने यहां पर नारे लगाने शुरू कर दिए, जयंत चौधरी जिंदाबाद। जी हां, पुलिस वालों में भी जयंत चौधरी का जबरदस्त क्रेज दिखाई दे रहा है। इसके बाद पूरे मामले की जांच हुई और आईजी जेल जो लखनऊ में बैठे हुए हैं उन्होंने छह पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया। रामपुर में ही नहीं, इसके अलावा मेरठ में भी दो पुलिस वालों को सस्पेंड किया गया है। गणतंत्र दिवस के मौके पर जश्न मना रहे पुलिस वालों ने तमाम गाने गाते हुए और तमाम जो है वो डांस करते हुए जयंत चौधरी जिंदाबाद बोलना शुरू किया। सबसे पहले एक पुलिस वाले ने बोला और उसके बाद तमाम पुलिस वालों ने सुर में सुर मिलाना शुरू कर दिया। मामले की जांच की और यहां के एसएसपी प्रभाकर चौधरी ने दो पुलिस वालों को, दो सिपाहियों को सस्पेंड कर दिया। बाकी को अभी चिन्हित करने की कोशिश की जा रही है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। तमाम खबरें बता रही हैं कि क्रेज है पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में इस वक्त जयंत चौधरी का। इसके अलावा ये खबर आप देख सकते हैं कि जाटों से जो मीटिंग की अमित शाह ने कुछ दिन पहले, अभी दो तीन दिन पहले की है ना, उसमें जयंत चौधरी नहीं गए हैं, लेकिन जयंत चौधरी का सबसे ज्यादा वहां पे जिक्र हुआ। कहा गया कि जयंत चौधरी को अपने साथ लाइए वरना आपको पश्चिम उत्तर प्रदेश में जबरदस्त खामियाजा उठाना पड़ेगा। यानी कि जयंत चौधरी युवाओं में, पुलिस वालों में ही नहीं, जो भाजपा है उसके अंदर भी सबसे बड़ा क्रेज बने हुए हैं, इसीलिए जयंत चौधरी पर डोरे डाल रही है भाजपा। इसके अलावा यह खबर मैं आपके सामने रख रहा हूं जो डॉक्टर संजीव बालियान के हवाले से प्रचारित प्रसारित की जा रही है। आप जानते हैं वो मोदी सरकार में मंत्री हैं, लेकिन कृषि मंत्रालय में मंत्री नहीं है। कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर को पश्चिम उत्तर प्रदेश में जब चुनाव चल रहा है तो उनकी जबान पर ताला लगवा दिया गया, कह दिया गया कहीं पे वो कुछ भी ना बोलें। और अब डॉक्टर संजीव बालियान जो मुजफ्फरनगर से सांसद हैं, मुजफ्फरनगर दंगों के आरोपी भी हैं, उनसे बयान दिलवाया जा रहा है कि कृषि कानून नहीं लाए जाएंगे। यानी कि उनके जरिए एक मैसेज देने की कोशिश की जा रही है किसानों को कि घबराओ मत, मोदी सरकार फिर कृषि कानून नहीं लाएगी। ये तमाम चीजें बता रही हैं कि जिस पिच पर जो है जयंत चौधरी खेल रहे हैं और जो उन्होंने पिच तैयार की है उस पर भाजपा के लोग अब खेलने को विवश हो रहे हैं और अपने जाट नेताओं को आगे करके भी वो बच नहीं पा रहे हैं। ये हुआ खबर का पहला हिस्सा। अब चलते हैं खबर के दूसरे हिस्से की तरफ। खबर के पहले हिस्से में जो तमाम चीजें मैंने आपके सामने रखी वो इस बात की गवाही दे रही हैं कि भाजपा के सामने इस वक्त पश्चिम उत्तर प्रदेश में अगर कोई चेहरा है जिसको टारगेट कर सकते हैं वह है जयंत चौधरी। लेकिन जयंत चौधरी को टारगेट नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं आप समझ जाएंगे। अगर जयंत चौधरी को टारगेट किया तो जाट पहले से गुस्से में बैठा है और वो इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगा, उसे लगेगा कि जाटों को टारगेट किया जा रहा। इसलिए तमाम भाजपाई जो हैं गुणगान करते हुए नजर आ रहे हैं और उन्हीं के सुर में सुर मिला रहे हैं भोपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार दंगाई, बल्कि अब तो ईमानदार बन चुके पत्रकार। लेकिन इसकी शुरुआत कहां से हुई वो देख लीजिए। अमित शाह मुजफ्फरनगर पहुंचे और उन्होंने कहा कि जयंत भैया को छोड़ देंगे अखिलेश यादव सरकार बनने पे और आजम खां को मंत्री बना देंगे। सुन लीजिए उनकी जबानी।
बताऊं आपको, काउंटिंग तक अगर सरकार बन गई तो जयंत भाई निकल जाएंगे और आजम खान बैठ जाएंगे। बैठेंगे या नहीं बैठेंगे बताओ भाई, बैठेंगे या नहीं बैठेंगे? अभी तो जेल में है, अभी तो जेल में है, फिर आप जयंत जी को उनके साथ नहीं देखोगे। अतीक अहमद आ जाएंगे, आजम खान आ जाएंगे।
ये किस प्रकार से आप उत्तर प्रदेश की जनता को अखिलेश बाबू छलना चाहते हो? क्या ये समझते नहीं है मुजफ्फर?
इसी बयान के आधार पर कहा गया कि उन्होंने कहा कि घर वापसी कर लीजिए, क्योंकि ये तो हर एक की घर वापसी कराते हैं ना, तो इन्होंने कहा कि घर वापसी कर लीजिए। घर वापसी का मतलब ये है कि चौधरी अजीत सिंह जो है वो कई बार भाजपा के साथ सत्ता में रह चुके हैं और इसीलिए ये लोग कह रहे हैं कि घर वापसी कर ली जाए। इसके बाद बयान आया कपिल देव अग्रवाल का, जो मुजफ्फरनगर से विधानसभा का चुनाव लड़ रहा है, योगी सरकार का मंत्री है। उसके हवाले से छपा है, वीडियो हमारे पास नहीं मिल पाया इसलिए हम रख नहीं रहे हैं, ऐसे ही आपको बता रहे हैं। उसने कहा कि जयंत चौधरी एक बड़े नेता हैं, वो अगर भाजपा के साथ आ जाएंगे तो एक और एक ग्यारह हो जाएंगे और इससे जो है इस क्षेत्र का विकास होगा। कल तक जो जयंत चौधरी को लेकर दुनिया भर की बातें कर रहे थे, ये कह रहे थे कि उसका बाप भी हार गया मुजफ्फरनगर से, बेटा हार गया बागपत से, जो अपनी सीट ना जीत पाया वो इस क्षेत्र में नेता बनने की कोशिश कर रहा है। अचानक कैसे सुर बदल गए हैं, कैसे जो है लोलुपता से बातें कर रहे हैं, चाटुकारी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जयंत चौधरी को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं और सिलसिला चाणक्य से शुरू हुआ है। कपिल देव अग्रवाल मंत्री बोल रहा है। इसके अलावा तीसरा देख लीजिए, गन्ना विकास मंत्री सुरेश राणा थाना भवन में जिसके हारने की इस बार प्रबल संभावना है। कुछ दिन पहले इसको काले झंडे दिखाए गए थे, भगा दिया गया था गांव से। यह भी बयान दे रहा और कह रहा है कि बड़े जनाधार वाले नेता हैं जयंत चौधरी, बड़े जनाधार वाले नेता हैं जयंत चौधरी, हम उनका सम्मान करते हैं और हम चाहेंगे कि वो हमारे साथ आ जाएं। इस तरीके की बात इसके हवाले से छपी है, कहा कि हम उनका स्वागत करते हैं। तो तमाम लोगों के सुर बदल रहे हैं जयंत चौधरी के प्रति। इसके अलावा अनुराग ठाकुर जो दिल्ली में जो है बयान दे रहा है और वो कह रहा है कि चुनाव बाद जयंत चौधरी अखिलेश यादव से कहेंगे कि गठबंधन करना सबसे बड़ी भूल थी, यानी ये भी उनके बीच में विवाद पैदा करने की कोशिश कर रहा है अनुराग ठाकुर। देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को, वही वाला नेता जो पहले राज्य मंत्री हुआ करता था, बाद में कैबिनेट मिनिस्टर बना दिया गया, सूचना प्रसारण मंत्री बना बैठा है। तो वो कह रहा है कि अखिलेश से कहेंगे कि गठबंधन करना हमारी भूल थी। जैसे आप जानते हैं कि अखिलेश और मायावती गठबंधन में थे और बाद में जब वो कामयाबी नहीं मिल पाई तो अखिलेश ने कहा था कि गठबंधन करना, मायावती ने भी कहा था हमारी बड़ी भूल थी। तो उसी तरीके का ये लोग जो है बात कर रहे हैं। इसके अलावा आप देखेंगे दिल्ली से बीजेपी के सांसद हैं, नाम है प्रवेश वर्मा। ये प्रवेश वर्मा दिल्ली के जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं साहिब सिंह वर्मा, उनके बेटे हैं, यानी कि ये जाट नेता है। तो इनके हवाले से भी एक बयान जारी करवाया गया है जिसमें कहा गया है कि गलत घर में एंट्री कर गए हैं, गलत घर में प्रवेश कर गए हैं जयंत चौधरी, उनको हमारे साथ आना चाहिए, हमारा दरवाज़ा उनके लिए हमेशा खुला हुआ है। तो तमाम तरह से डोरे डालने की कोशिश की जा रही है जयंत चौधरी पे। इसके दो मतलब निकाले जा सकते हैं, एक तो इन्हें अपनी ज़मीनी जो है हैसियत का पता चल गया। दूसरा ये कि अखिलेश यादव और जयंत चौधरी के बीच जो दोस्ती है, जो दिखाई दे रहा है गठबंधन, उसमें फूट डालना। और तीसरा लोगों के अंदर ये मैसेज देना कि देखो जयंत चौधरी बाद में भी हमारे साथ आ सकते हैं, इसलिए सीधे हमें ही वोट दे दो, उन्हें वोट देने से क्या फायदा है। ये तमाम भारतीय जनता पार्टी की टैक्टिस है। लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि इसको लेकर जयंत चौधरी और अखिलेश यादव क्या कह रहे हैं, वो भी देख लीजिए। तो सबसे पहले हाल आपके सामने रखते हैं जयंत चौधरी का। जयंत चौधरी ने कहा कि मुझे न्योता मत दीजिए, 700 से ज्यादा जो किसान मरे हैं ना, उनको न्योता दीजिए, उनको सम्मान दीजिए। आज तक मुआवजा तक नहीं दे पाए हैं उन लोगों को। ये एक बड़ा हमला जयंत चौधरी ने बोला। इसके अलावा जयंत चौधरी ने अगला आ, हमला बोला और कहा कि गठबंधन की जरूरत भारतीय जनता पार्टी को है, गठबंधन की जरूरत भारतीय जनता पार्टी को पड़ेगी, क्योंकि वो जाट जाट करते हुए घूम रहे हैं, क्योंकि वो जाट जाट करते हुए घूम रहे हैं। ये दूसरा बड़ा हमला जो है जयंत चौधरी का। और तीसरा बड़ा हमला जो जयंत चौधरी की जबानी में आपके सामने रखने जा रहा हूं वो सुन लीजिए। जयंत चौधरी ने कहा कि ये झूठ फैलाने वालों, अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ चुनाव है और इस चुनाव में उनको हार का सामना करना पड़ेगा। किसानों को कुचलने वालों के खिलाफ चुनाव है, किसानों को मारने वालों के खिलाफ चुनाव है। और इस दौरान वो जिक्र कर रहे हैं 28 जनवरी की घटना का, जब भारतीय जनता पार्टी का गाजियाबाद की लोनी विधानसभा सीट से एक विधायक अपने गुंडों को लेकर आरोप है पहुंच गया था गाजीपुर बॉर्डर। देखा होगा ना आपने, राकेश टिकैत कैसे रोने लगे थे, उन्हें डर था कि कहीं जैसे दिल्ली दंगे में किसान लोगों को मार दिया गया, वैसे कहीं ऐसा बवाल करके यहाँ पे किसानों को ना मार दिया जाए। सुन लीजिए जयंत चौधरी की जबानी।
कानून वापस हुए हैं, लेकिन जिस तरीके से लखीमपुर में किसानों को कुचला और जो तैयारी 28 जनवरी की शाम को सरकार और सरकारी गुंडों ने कर रखी थी, यहीं लोनी के भारतीय जनता पार्टी के विधायक की जो मंशा थी, कोई भी किसान बिरादरी से आने वाला व्यक्ति उस बात को भुला नहीं पाया। और उस उन क्षणों में जो भावुकता थी किसान नेताओं की, हमें मुकाबला झूठ से करना है, अफवाह फैलाने वाले लोगों से करना है, नफरत फैलाने वाले लोगों से करना है। जिन्ना की बात, औरंगजेब की बात, इन बातों से उत्तर प्रदेश की जनता से का कोई लेना देना नहीं।
सुन लिया आपने, जयंत चौधरी अपने तेवर साफ दिखा रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि मैं कोई चवन्नी नहीं हूं जो पलट जाऊंगा। अब बात करते हैं अखिलेश यादव की। अखिलेश यादव ने कहा कि जो पैदा करे खाई वो है सबसे बड़ा भाजपाई।
हम लोग समाज में कहीं खाई पैदा नहीं करते, जो लोग खाई पैदा करते हैं वही हैं भाजपाई। इसलिए भाजपाइयों से सावधान रहना।
सुन लिया आपने अखिलेश यादव को। कुल मिला के सवाल यही पैदा होता है कि भारतीय जनता पार्टी जयंत चौधरी पर हमला क्यों नहीं कर रही है? अखिलेश यादव पर जिस तरीके से हमला कर रही है वैसा जयंत चौधरी पर हमला क्यों नहीं कर रही है? साफ दिख रहा है कि भाजपा की जमीन पश्चिम उत्तर प्रदेश में खिसक रही है और पश्चिम से जो जमीन 2013 के दंगों के बाद भाजपा ने शुरू तैयार की थी, 2000 लोकसभा चुनाव में भी काटी उसको, 2017 के विधानसभा चुनाव में भी यहाँ से फसल काटी और 2019 के विधान लोकसभा चुनाव में भी अच्छी खासी फसल काटी। वो अब लग रहा है किसान आंदोलन के चलते 2022 में नहीं हो रहा है और इनकी नफरत की राजनीति हारने जा रही है और इन्हें पता चल गया है कि जहां जाट वहीं ठाट। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।